Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, आज हम इस video में डिस्कस करेंगे वाक्य, यानी इंग्लिश में कहते हैं जिन्हें सेंटेंसेस। तो फ्रेंड्स, ये दो video रहेंगी। फर्स्ट video में हम सेंटेंसेस का यानी वाक्य के कुछ पार्ट्स यानी जो उसके काइंड्स होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे, और सेकंड video में जो बचा होगा उसके बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों, देर ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं आज की video. फर्स्ट है वाक्य। वाक्य वाक्य को दोस्तों इंग्लिश में क्या कहते हैं? सेंटेंस। तो सबसे पहले हमें वाक्य के प्रकार ये सब जानने से पहले वाक्य किसे कहते हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप देख रहे हैं आपकी होम स्क्रीन पे बिल्कुल साफ-साफ दिखाई दे रहा है। वाक्य किसे कहते हैं? शब्दों के सार्थक मेल को वाक्य कहते हैं। किसको? शब्दों के सार्थक मेल को। यानी इसका मतलब है कि कर्ता हो और कर्म हो और क्रिया भी होनी चाहिए, यानी वर्ब भी होना चाहिए, तभी दोस्तों क्या बनेगा? एक वाक्य बनेगा। जैसे उदाहरण देख लेते हैं हम। राम पढ़ता है, राम पढ़ता है, इस पे ये मात्रा आएगी, सॉरी वो मिस्टेक हो जाती है। राधा गाती है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा यहाँ राम पढ़ता है, राम क्या हो गया? कर्ता हो गया, यानी सब्जेक्ट हो गया। और ये क्या हो गया? पढ़ना, यानी पढ़ता, यानी क्रिया हो गई। तो ये अच्छे से यानी मेल, सार्थक मेल है, इसीलिए इसे क्या कहा गया है? वाक्य कहा गया है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज की ओर, स्लाइड की ओर। ये अब ये है वाक्य के प्रकार। अब हम दोस्तों देखेंगे कि वाक्य के कितने प्रकार होते हैं। देखो दोस्तों, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद और रचना के आधार पर वाक्य के भेद। तो दोस्तों इस video में हम डिस्कस करेंगे रचना के आधार पर वाक्य के भेद, और इसके बाद जो video होगी उसमें हम डिस्कस करेंगे अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद। तो बने रहे हमारी इस video के साथ, और यदि आपको हमारी video अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक कमेंट हमें बहुत मोटिवेट करता है, और लाइक भी। नेक्स्ट स्लाइड लेके चलते हैं ये। तो दोस्तों जैसा मैंने बताया था, रचना के आधार पर वाक्य के भेद हम पढ़ेंगे। तो रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं। फर्स्ट है सरल वाक्य, सेकंड है संयुक्त वाक्य, थर्ड है मिश्रित वाक्य। तो दोस्तों वहीं से बैठ के आप प्रैक्टिस करें। फर्स्ट है सरल वाक्य, सेकंड है संयुक्त वाक्य, थर्ड है मिश्रित वाक्य। यानी रचना के आधार पर वाक्य के जो भेद बताए गए हैं वो तीन बताए गए हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य। तो अब धीरे धीरे यानी एक एक करके पॉइंट वाइज हम सभी वाक्यों के भेद को जानेंगे कि सरल वाक्य किसे कहते हैं, संयुक्त वाक्य किसे कहते हैं और मिश्रित वाक्य किसे कहते हैं।
जैसा कि आप देख रहे हैं, ये है सरल वाक्य। देखो, जिस वाक्य में एक ही विधेय यानी प्रेडिकेट जिसे बोलते हैं होता है, उसे सरल वाक्य या साधारण वाक्य कहते हैं। यानी अगर क्वेश्चन में पूछा साधारण वाक्य या सरल वाक्य, तो दोनों दोस्तों एक ही बात है। यानी इसमें कहा गया है इसमें एक ही विधेय होता है, यानी एक ही प्रेडिकेट होता है। इसे क्या कहते हैं? साधारण वाक्य यानी सरल वाक्य कहते हैं। इन वाक्यों में एक ही क्रिया होती है। तो दोस्तों दो चीज़ इसमें मेन बताई गई है, इसमें एक ही विधेय होता है और एक ही क्रिया का प्रयोग किया जाता है। जैसे क्लियर होगा आपका उदाहरण के थ्रू। जैसे इसमें है राम पढ़ता है, तो दोस्तों इसमें राम पढ़ता है एक ही क्रिया, मोहन दौड़ता है, मोहन दौड़ता है एक ही विधेय है और एक ही क्रिया है। गीता नाचती है, गीता नाचती है। तो ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, बहुत ही इजी लैंग्वेज में मैंने आपके लिए नोट्स तैयार किए हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम। फिर दोस्तों आते हैं हम संयुक्त वाक्य के ऊपर। किसके ऊपर? संयुक्त वाक्य के ऊपर। इसकी डेफिनेशन है जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक, जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल वाक्य समुच्चयबोधक अवयव से जुड़े हों उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। यानी इसमें दो वाक्य समुच्चयबोधक अव्यय होते हैं ना, उनसे जुड़े होते हैं। अब देखते हैं कि समुच्चयबोधक अव्यय होते क्या है, क्योंकि सबसे मेन चीज़ है, आपको पता नहीं होगा तो आप कैसे पहचानेंगे। और, लेकिन, परंतु, पर, किंतु, अगर, या, फिर, तो, अन्यथा आदि। यानी इससे और भी समुच्चयबोधक अव्यय हैं जो हमने अभी मेन मेन लिखे हैं। तो ये क्या कहते हैं? समुच्चयबोधक अव्यय। इनके थ्रू ही दो सेंटेंसेस आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। ये पहचानने की बहुत ही आसान ट्रिक है। जैसे कि एग्जाम्पल देखते हैं हम हम। ये हमारे एग्जाम्पल हैं, यानी उदाहरण है। उसने खाना खाया और सो गया, यानी उसने खाना खाया और सो गया, ये क्या हो गया दोस्तों? समुच्चयबोधक अव्यय हो गया। नेक्स्ट है, राधा ने आम खाया लेकिन सेब नहीं। राधा ने आम खाया लेकिन सेब नहीं, इसमें लेकिन क्या है? समुच्चयबोधक अव्यय। प्रिय बोलो पर सत्य बोलो, प्रिय बोलो पर सत्य बोलो, इसमें पर है समुच्चयबोधक अव्यय।
इसकी तलाशी लो और घड़ी मिल जाएगी, इसमें और समुच्चय बोधक अव्यय। नेक्स्ट है, शेर घायल हुआ परंतु मारा नहीं गया। क्या कहा है? शेर घायल हुआ परंतु मारा नहीं गया। इसमें परंतु क्या है? समुच्चय बोधक अव्यय है। तो आपके माइंड में ये सेट हो गया होगा। जब दो सेंटेंसेस एक समुच्चय बोधक अव्यय के थ्रू आपस में कनेक्ट किए जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? हाँ, संयुक्त वाक्य कहते हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम, मिश्रित वाक्य। लास्ट है मिश्रित वाक्य। जिन वाक्यों में एक मुख्य, ये ध्यान रखना बहुत डिफिकल्ट नहीं है लेकिन समझना पड़ेगा आपको। जिन वाक्यों में एक मुख्य प्रधान वाक्य हो और अन्य आश्रित वाक्य हो, आश्रित उपवाक्य हो, उन्हें क्या कहते हैं? मिश्रित वाक्य कहते हैं। कह सकते हैं इसमें कि एक मेन सेंटेंस होगा, मेन वाक्य होगा और जो दूसरा है उस पर आश्रित होगा, आश्रित उपवाक्य, यानी एक काम नहीं होगा तो दूसरा नहीं होगा। तो ये वाला जो वाक्य है, यानी ये वाला जो टॉपिक है, ये आपको उदाहरण के थ्रू बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। इसके लिए हम उदाहरण देखते हैं। सबसे पहली चीज़ है, ये ट्रिक है, ट्रिक कह सकते हैं हम, सॉरी दोस्तों, ट्रिक है पहचानने के लिए कि उपवाक्य किस वाक्य से, यानी किन शब्दों से जुड़े होते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि, जिससे कि, ताकि, ज्यों ही, जितना, ज्यों, क्योंकि, चूंकि, यद्यपि, यदि, जब तक, जब, जहाँ तक, जहाँ, जिधर, चाहे, मानो, काश, जो भी वाक्य इन सबसे जो अभी मैंने शब्द ऊपर पढ़े से आरंभ होते हैं, वे आश्रित उपवाक्य होते हैं। क्या होते हैं? आश्रित उपवाक्य होते हैं। और जो उपवाक्य इन शब्दों से शुरू नहीं होते वे प्रधान वाक्य होते हैं। कह सकते हैं प्रधान उपवाक्य होते हैं। तो अब इनका अच्छे से ये नोट कर सकते हैं आप, video को रोक के स्टॉप करके आप अच्छे से नोट कर सकते हैं, क्योंकि इस video के थ्रू आपका जो भी डाउट है वाक्य के topic के प्रति वो क्लियर हम कर देंगे। क्योंकि आ, कोई भी एग्ज़ाम हो उसमें ए, हम कह सकते हैं टेट जितने भी होते हैं एक दो नंबर का ये ज़रूर आता है, और नाइन्थ टेंथ में भी ये topic है, इसलिए हमने ये video बनाई है। इसके एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं अब हम। फर्स्ट है मिश्रित उप आ, मिश्रित वाक्य के उदाहरण। जैसे कि हम देख रहे हैं, यदि परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे, यदि परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे।
नेक्स्ट है, यदि सोहन आ जाए तो मैं उससे बात करूं। तो दोस्तों जैसा मैंने बोला था, तो जैसा कि आप देख रहे हैं, इससे ये डिपेंड है उससे, उस पर। फिर नेक्स्ट है, यदि पानी ना बरसा तो सूखा पड़ जाएगा, पड़ जाएगा। तो इसमें भी तो आया है, यानी फर्स्ट वाक्य है ना ये, इस पे डिपेंड है। पानी नहीं बरसेगा क्या होगा, रिजल्ट उसका क्या आएगा, आउटपुट क्या आएगा, सूखा पड़ जाएगा। नेक्स्ट है, जहाँ राम रहता है वहीं श्याम रहता है। अब देखो राम जहाँ रहता है वहीं श्याम रहता है। अगर कोई राम का एड्रेस बताएगा तो हमें श्याम का भी एड्रेस मिल जाएगा। तो यानी एक वाक्य दूसरे वाक्य पर निर्भर रहता है। एक यानी प्रधान वाक्य होता है, दूसरा उप वाक्य होता है। तो दोस्तों ये थी आज की video और इसका सेकंड पार्ट भी हम जल्द लेकर आएंगे। अगर हमारी video अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और एक कमेंट ज़रूर करें, जिससे कि हमें बहुत बहुत मोटिवेशन मिल सके। So thank you for watching.